तीस जून तक आवेदन करने पर ही ओपीएस। सीपीएफ से निकाली गई अपने हिस्से की पूरी राशि ब्याज समेत जमा करानी होगी। रोडवेज कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। सरकार ने रोडवेज कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम का विकल्प भरने का एक और मौका फिर से दिया है। इसके लिए उन्हें 30 जून तक आवेदन करना होगा, यानी आवेदन करने वाले को ही पुरानी पेंशन का लाभ मिलेगा। इसके लिए उन्हें सीपीएफ से निकाली गई अपने हिस्से की पूरी राशि ब्याज समेत जमा करानी होगी। विकल्प पत्र नहीं भरने पर सीपीएफ योजना की पेंशन ही मिलेगी। दरअसल राजस्थान रोडवेज को निगम का दर्जा होने के कारण रोडवेज कर्मचारियों को सीपीएफ योजना के तहत पेंशन मिल रही है। इसके तहत इन्हें सेवानिवृत्ति होने पर नाम मात्र की पेंशन ही मिलती है। गहलोत सरकार की ओर से सरकारी महकमों के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करने के बाद रोडवेज कर्मचारी भी इसकी मांग उठा रहे हैं। इसको देखते हुए राज्य सरकार ने पिछले दिनों निगम कर्मचारियों को भी पुरानी पेंशन योजना का लाभ देने की घोषणा की थी। इसके तहत अब दो महीने के लिए रोडवेज कर्मचारियों को यह विकल्प चुनना होगा कि उन्हें पुरानी पेंशन योजना लेनी है या सीपीएफ पेंशन योजना। एमडी नथमल डिडेल की ओर से जारी आदेशों में कहा गया है कि पुरानी पेंशन स्कीम के लिए विकल्प पत्र भरकर 30 जून तक देना होगा। इसके बाद कर्मचारी को दोबारा मौका नहीं मिलेगा। इसके साथ ही जो कर्मचारी रोडवेज से रिटायर हो चुके हैं और जिन्होंने पहले ओपीएस का विकल्प नहीं चुना था, उनको भी एक बार मौका ओपीएस चुनने का विकल्प दिया गया है। पेंशन का लाभ एक अप्रैल 2023 से मिलेगा। जिन रिटायर कर्मचारियों ने ओपीएस की जगह वन टाइम पैसा लेने का विकल्प चुना था, उन कर्मचारियों को ओपीएस का लाभ तब मिलेगा जब वे सीएपीएफ की निकाली राशि ब्याज समेत वापस करवा देंगे, यानी उन्हें ब्याज समेत पूरी राशि जमा करनी होगी। जिन्होंने कंट्रीब्यूशन पेंशन फंड के तहत जमा राशि उठा ली है, उसे 12 फीसदी की ब्याज सहित एक मुश्त लौटाना होगा। एक मुश्त राशि जमा करवाने पर पेंशन का लाभ 1 अप्रैल 2023 से मिलेगा। पुरानी पेंशन योजना के लिए यह विकल्प सेवानिवृत्त रोडवेज कर्मचारी की ओर से एक बार दिया गया विकल्प अंतिम होगा।
तीस जून विकल्प प्रस्तुत नहीं करने पर सीएपीएफ योजना का सदस्य माना जाएगा। जहां से सेवानिवृत्ति हुई है वहीं पर विकल्प पत्र प्रस्तुत करना होगा। इसके बाद ही प्रक्रिया आगे बढ़ेगी।